Hello everyone, welcome to Target Competition. Target Competition YouTube channel में आपका स्वागत है। सो गाइस, आज है 24 दिसंबर और 24 दिसंबर के जितने भी मोस्ट इंपॉर्टेंट Current Affairs के क्वेश्चंस हैं उन्हें हम आज इस वीडियो में कवर करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। सो, हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है, who dedicated Bengal's first oil and gas reserve Bengal basin? यानी किसने बंगाल का पहला oil and gas reserve Bengal basin country को डेडिकेट किया है? तो ये किया है धर्मेंद्र प्रधान जी ने। ठीक है, हमारे union petroleum and natural gas minister कौन है? धर्मेंद्र प्रधान जी। तो इन्होंने ये डेडिकेट किया है। क्या डेडिकेट किया है? First oil and gas reserve Bengal basin. यहाँ पर बंगाल बेसिन जो है वो oil and natural gas corporation के द्वारा ओन किया गया है। ठीक है, चीफ मिनिस्टर कौन है वेस्ट बंगाल के? ममता बनर्जी। गवर्नर कौन है? जगदीप धनखड़। सो आपको ये याद रखना है कि बंगाल में पहला oil and gas reserve Bengal basin बना है, जिसे डेडिकेट किया है धर्मेंद्र प्रधान, यानी हमारे union petroleum and natural gas minister ने। और ये बंगाल बेसिन किसके द्वारा ओन किया गया है? Oil and natural gas corporation के द्वारा। ममता बनर्जी चीफ मिनिस्टर हैं वेस्ट बंगाल की, गवर्नर हैं जगदीप धनखड़। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ट्वेल्थ गृह समिट ऑफ टेरी कॉन्क्लूड्स। गृह समिट किया गया है टेरी के द्वारा। टेरी का मतलब क्या है? The energy and resources institute. तो गृह समिट अभी हुआ है जो कि टेरी के द्वारा किया गया है और टेरी की फुल फॉर्म है the energy and resources institute. ये जो ग्रह लिखा है इसकी फुल फॉर्म भी जान लेते हैं। ग्रह की फुल फॉर्म है green rating for integrated habitual assessment. Green rating for integrated habitual assessment, तो ये है इसकी फुल फॉर्म। इसे इनॉग्रेट किसने किया है? हमारे वाइस प्रेसिडेंट वेंकैया नायडू ने। और ये सारे समिट आप जानते हैं वर्चुअली हो रहे हैं, तो ये वेंकैया नायडू के द्वारा इनॉग्रेट किया गया है। इसकी थीम क्या है? इसकी थीम है rejuvenating resilient habitats. Rejuvenating resilient habitats, ये इसकी थीम है। सो क्वेश्चन ये इंपॉर्टेंट है, समिट वगैरह से क्वेश्चंस एग्जाम में आते हैं। सो आपसे क्वेश्चन पूछ सकते हैं कि गृह समिट का इनॉग्रेशन किसने किया? आप बताएंगे वेंकैया नायडू जी ने। आपसे क्वेश्चन पूछ सकते हैं कि गृह समिट की थीम क्या थी? इसकी थीम थी रिजवनेटिंग रेजिलिएंट हैबिटेट्स। सो ये सारे क्वेश्चंस को आप बना सकते हैं और बिल्कुल आपको ये क्वेश्चंस एग्जाम में भी देखने को मिल सकते हैं, इसलिए ये जितने भी फैक्ट्स हैं इनको आप याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ADB announces rupees twenty one hundred crore loan to which state? ADB ने 2100 करोड़ का लोन किस स्टेट को दिया है? ये दिया है हमारे नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट त्रिपुरा को। त्रिपुरा को ये किस लिए मिला है? Development of urban areas and tourism. जो अर्बन एरियाज हैं उनके डेवलपमेंट के लिए एंड टूरिज्म के डेवलपमेंट के लिए। ओके, इस 2100 करोड़ के लोन में से 1600 करोड़ अर्बन डेवलपमेंट के लिए दिया जाएगा। इसके अलावा बाकी का जो 500 करोड़ है वो टूरिज्म सेक्टर के लिए दिया जाएगा। सो ये लोन दिया है एडीबी ने त्रिपुरा को पूरा 2100 करोड़ का। एडीबी के प्रेसिडेंट कौन है? मसासादकू असाकावा, ठीक है, मसात्सुगु असाकावा ये हैं एडीबी के प्रेसिडेंट। हेडक्वार्टर कहाँ पर है? मनीला, फिलीपींस में। एडीबी की स्थापना कब हुई थी? इसकी स्थापना हुई थी 9 दिसंबर 1966 को। सो ये, ये सभी स्टैटिक प्लस ये सभी फैक्ट्स इनको आप याद रखिएगा। एग्जाम में आपसे कुछ भी पूछ सकते हैं। एडीबी के प्रेसिडेंट पूछ सकते हैं, एडीबी का हेडक्वार्टर पूछ सकते हैं, अगर स्टैटिक क्वेश्चन बनाया तो ये सब पूछेंगे। इसके अलावा करंट से क्वेश्चन आता है तो पूछेंगे एडीबी ने कितने का लोन दिया है, किसको दिया है, ठीक है, किस लिए दिया है, ये भी पूछ सकते हैं। तो ये सारी चीज़ें आप याद रखना। नेक्स्ट क्वेश्चन है, UN Women and which state government tie up for India's first gender data hub. UN Women and किस स्टेट गवर्नमेंट ने इंडिया का पहला जेंडर डाटा हब बनाने के लिए टाई अप किया है? तो ये किया है केरला ने, ठीक है। तो इंडिया का पहला जेंडर डाटा हब कहाँ पर बनेगा? केरला में बनेगा। ये UN Women and state government यानी Kerala, UN Women and Kerala के बीच में टाई अप हुआ है। अब ये टाई अप हुआ है तो चीफ मिनिस्टर पता होना चाहिए केरला के कौन है? पिनराई विजयन है। गवर्नर कौन है? आरिफ मोहम्मद खान। सो ये आप याद रखिएगा, इंडिया का पहला जेंडर डाटा हब केरला में बन रहा है और ये यूएन वुमेन और केरला के बीच का टाई अप है। Static facts, chief minister of Kerala and governor आपको याद रखने हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, who has taken over as new ASSOCHAM president? ASSOCHAM के न्यू प्रेसिडेंट कौन बने हैं? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इसके न्यू प्रेसिडेंट बने हैं विनीत अग्रवाल। एसोचैम आप जानते हैं, आपने बहुत बार इसका नाम सुना होगा। इसकी फुल फॉर्म होती है the Associated Chambers of Commerce and Industry. तो ये इंपॉर्टेंट है और इसके प्रेसिडेंट डेफिनेटली एग्जाम में पूछे जा सकते हैं। अब इन्होंने किसको रिप्लेस किया है? निरंजन हीरानंदानी को। सो निरंजन हीरानंदानी पहले थे, अब हो गए हैं विनीत अग्रवाल। अब वाइस चेयरमैन कौन है, वाइस प्रेसिडेंट कौन है एसोचैम के? वाइस प्रेसिडेंट हैं Sumant Sinha. So vice president भी एग्जाम में पूछ सकते हैं। अक्सर ऐसा होता है कि हम जो मेन न्यूज़ है वो हम याद रख लेते हैं कि चलो विनीत अग्रवाल बने हैं, लेकिन एग्ज़ाम में आपसे प्रेसिडेंट की जगह वाइस प्रेसिडेंट भी पूछ सकते हैं। तो एग्ज़ाम में गेम पलट जाता है फिर जब ऐसा हो जाता है तो, तो इसलिए आपको प्रेसिडेंट भी याद रखना है, विनीत अग्रवाल जी बने हैं। इसके अलावा आपसे वाइस प्रेसिडेंट भी पूछ सकते हैं, तो इसलिए आपको ये भी याद रखना है कि सुमन सिन्हा वाइस प्रेसिडेंट है।
और कभी-कभी ये भी पूछ लेते हैं कि रिप्लेस किसको किया है, ये भी बहुत आता है, तो इसलिए आप इसको याद रखना, निरंजन हीरानंदानी को रिप्लेस किया है। असोचेम का हेडक्वार्टर कहाँ पर है? न्यू दिल्ली में है। असोचेम की स्थापना कब हुई थी? 1920 में हुई थी। तो ये दोनों भी आप याद रखना, असोचेम का हेडक्वार्टर न्यू दिल्ली में है और असोचेम की स्थापना 1920 में हुई थी। तो ये सारी फैक्ट्स आपको याद रखने हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन था, Who assumed Andaman and Nicobar DGP charge? Andaman and Nicobar का डीजीपी चार्ज किसने एज्यूम किया है? ये क्या है? सत्येंद्र गर्ग ने। ये क्वेश्चन भी बहुत इंपॉर्टेंट है। अंडमान एंड निकोबार का डीजीपी चार्ज किसे मिला है? तो ये मिला है सत्येंद्र गर्ग को। ये सीनियर आईपीएस ऑफिसर हैं, ठीक है। तो ये अपॉइंटमेंट से रिलेटेड क्वेश्चन है। अपॉइंटमेंट से रिलेटेड क्वेश्चन एग्जाम में ज़रूर आते हैं और जितने भी अपॉइंटमेंट के क्वेश्चन होते हैं उनमें से जो इम्पोर्टेंट होता है वो ज़रूर आता है। तो ये इंपॉर्टेंट है। अंडमान एंड निकोबार का डीजीपी चार्ज एज्यूम किया है सत्येंद्र गर्ग ने। ये सीनियर आईपीएस ऑफिसर हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, Who led the panel on Netaji's 125th birth anniversary event? Netaji की 125वीं बर्थ एनिवर्सरी आई है, तो इसका जो पैनल है उसको किसने लेड किया है? तो ये किया है अमित शाह ने। हमारे होम मिनिस्टर अमित शाह जी ने नेताजी की 125वीं बर्थ एनिवर्सरी इवेंट को होस्ट किया है या लेड किया है। अब यहाँ पर द यूनियन गवर्नमेंट ने क्या डिसाइड किया है? उन्होंने डिसाइड किया है एक हाई लेवल कमेटी बनाई जाएगी नेताजी सुभाष चंद्र बोस की जो बर्थ एनिवर्सरी है उसे कमेमोरेट करने के लिए, ठीक है। तो यूनियन गवर्नमेंट ने एक हाई लेवल कमेटी बनाने का डिसीजन लिया है जिसमें 125वीं बर्थ एनिवर्सरी जो है नेताजी सुभाष चंद्र बोस जी की उसको कमेमोरेट किया जाएगा। सो ये आपको याद रखना है कि नेताजी की सुभाष चंद्र, नेताजी सुभाष चंद्र बोस जी की 125वीं बर्थ एनिवर्सरी इवेंट को किसने होस्ट किया है? तो ये क्या है? अमित शाह जी ने। आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which bank launches online portal Infinitive India? Infinitive India जो ऑनलाइन पोर्टल है इसको किसने लॉन्च किया है? ये लॉन्च किया गया है आईसीआईसीआई के द्वारा। आईसीआईसीआई BANK के द्वारा इन्फिनिटिव इंडिया पोर्टल लॉन्च किया गया है। अब ये क्यों लॉन्च किया गया है? To support foreign companies to stabilise और expand business in India. Foreign companies को सपोर्ट करने के लिए जिससे वो अपनी कंपनीज को स्टेबलाइज कर पाएँ इंडिया में और अपना बिजनेस को एक्सपेंड कर सकें। तो इसके लिए आईसीआईसीआई ने उनके लिए स्पेशली इन्फिनिटिव इंडिया पोर्टल को लॉन्च किया है, ठीक है। सो ये आप याद रखना। इसके अलावा आपको स्टैटिक फैक्ट्स भी पता होने चाहिए। आईसीआईसीआई BANK का हेडक्वार्टर कहाँ पर है? मुंबई महाराष्ट्र में है।
आईसीआईसीआई BANK के एमडी एंड सीईओ कौन है? संदीप बख्शी। आईसीआईसीआई BANK की टैगलाइन क्या है? हम है ना ख्याल आपका। सो हेडक्वार्टर मुंबई, हेडक्वार्टर तो आपको पता ही होगा मुंबई में है। इसके एमडी एंड सीईओ कौन है? संदीप बख्शी हैं। इसकी टैगलाइन क्या है? हम है ना ख्याल आपका। सारे फैक्ट्स एंड BANK किसने लॉन्च किया ये भी आपको पता होना चाहिए। इन्फिनिटी इंडिया पोर्टल लॉन्च किया है आईसीआईसीआई ने फॉर फॉरेन कंपनीज। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, which bank signed MOU with defence forces named Baroda military salary package? ये किसने लॉन्च किया है पैकेज? ये पैकेज लॉन्च किया है बीओबी ने, यानी BANK ऑफ बड़ौदा ने। ठीक है, डिफेंस फोर्सेस के लिए ये लॉन्च किया गया है। जैसे कि आपको नाम से ही पता चल रहा होगा, Baroda military military salary package, military मतलब डिफेंस फोर्सेस के लिए। ठीक है, सो यहाँ पर ये Indian navy and Indian coast guard के लिए लॉन्च किया गया है। यहाँ पर कस्टमाइज्ड सर्विस दी जाएगी, इसके अलावा फैसिलिटीज़ दी जाएंगी जितने भी अकाउंट होल्डर्स हैं उनको। तो extra facilities plus customise services ये अकाउंट होल्डर्स को दिया जाएगा। अब क्योंकि ये बीओबी ने लॉन्च किया है ये पैकेज, तो आपको पता होना चाहिए कि बड़ौदा BANK का हेडक्वार्टर वडोदरा गुजरात में है। इसके चेयरमैन कौन है? हसमुख अधिया। और इसके एमडी और सीईओ कौन है? संजीव चड्ढा। सो आपको याद रखना है, इसका हेडक्वार्टर तो आपको पता ही होगा, बड़ौदा से ही आपको पता चल जाता है कि वडोदरा में है। इसके अलावा इसके चेयरमैन आपको पता होना चाहिए हसमुख अधिया हैं और इसके एमडी एंड सीईओ हैं संजीव चड्ढा। ठीक है, तो ये सारी चीज़ें आपको याद रखनी है। मेन चीज़ है बड़ौदा मिलिट्री सैलरी पैकेज, ये लॉन्च किया गया है बीओबी ने, और ये भी याद करना आसान है क्योंकि यहाँ पे बड़ौदा लिखा हुआ है तो BANK ऑफ बड़ौदा ही होगी। ठीक है, तो ये सारे फैक्ट्स प्लस मेन क्वेश्चन दोनों चीज़ें आपको याद रखनी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है एनसीएईआर, ठीक है, उसने कितनी जीडीपी कॉन्ट्रैक्ट की है इंडिया की फाइनेंशियल ईयर 21 के लिए? तो ये बताई है 7.3% एनसीएईआर ने 7.3% पर जीडीपी को रखा है फाइनेंशियल ईयर 21 के लिए। जीडीपी से क्वेश्चन एग्जाम में बन सकते हैं, वैसे तो अभी कम आ रहे हैं जीडीपी से क्वेश्चन एग्जाम्स में, जितने भी मेंस एग्जाम हुए हैं, बट आ भी सकता है, इसलिए आपको जीडीपी याद रखनी है कि national council of applied economic research, इसकी फुल फॉर्म है national council of applied economic research, इसने इंडिया की जीडीपी को 7.3% पर कॉन्ट्रैक्ट किया है और ये फाइनेंशियल ईयर 21 के लिए है। 2020 में, सितंबर 2020 के लिए कितना फोरकास्ट किया था एनसीएईआर ने? ये किया था माइनस ट्वेल्व पॉइंट सिक्स परसेंट। ठीक है, और अभी किया गया है फाइनेंशियल ईयर 21 के लिए 7.3%। सो ये आपको याद रखना है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, who honoured PM Modi with top US honour Legion of Merit? तो पीएम मोदी जी को किसने ऑनर किया है इस मेरिट से, लीजन ऑफ मेरिट से? तो ये ऑनर किया है डोनाल्ड ट्रंप जी ने। किस लिए ऑनर किया है? Leadership in elevating strategic partnership of the two countries. दोनों कंट्रीज़ के बीच में स्ट्रेटेजिक पार्टनरशिप को एलिवेट करने के लिए, एलिवेट करने में जो उनकी लीडरशिप थी उस भूमिका के लिए डोनाल्ड ट्रंप जी ने पीएम मोदी जी को इस लीजन ऑफ मेरिट से ऑनर किया है। ठीक है, ये टॉप यूएस ऑनर है। अब देखिए यहाँ पर हमें पता होना चाहिए कि इंडिया के एम्बेसडर कौन है यूएस में, उनका नाम है तरनजीत सिंह संधू। और यूएस के नेशनल सिक्योरिटी एडवाइज़र कौन है? रॉबर्ट ओ ब्रायन। सो ये सभी फैक्ट्स आपको याद रखने हैं, सारी चीज़ें इसमें इंपॉर्टेंट है। लीजन ऑफ मेरिट दिया गया है पीएम मोदी जी को, डोनाल्ड ट्रंप जी ने दिया है। किस लिए दिया है? दोनों कंट्रीज़ के बीच की जो स्ट्रेटेजिक पार्टनरशिप है उसको एलिवेट करने में जो लीडरशिप थी, उनकी जो भूमिका थी, उसको ऑनर किया गया है। अब यहाँ पे इंडिया के एम्बेसडर आपको पता होना चाहिए तरनजीत सिंह संधू हैं, यूएस के नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर हैं रॉबर्ट ओ ब्रायन। सारी फैक्ट्स आपको याद रखने हैं, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, India observed national farmers day on which day? India ने नेशनल फार्मर्स डे किस दिन ऑब्जर्व किया है? ये क्या है? 23 दिसंबर को। सो नेशनल फार्मर्स डे होता है 23 दिसंबर को। ये क्यों मनाया जाता है? चौधरी चरण सिंह जी जो हमारे प्राइम मिनिस्टर थे इंडिया के, उनकी बर्थ एनिवर्सरी को सेलिब्रेट करने के लिए नेशनल फार्मर्स डे मनाया जाता है, क्योंकि इन्होंने चौधरी चरण सिंह जी ने किसानों के लिए बहुत सारे ऐसे कार्य किए थे, तो इसलिए इन्हों फार्मर्स के लिए स्पेशली जाना जाता है, इसलिए नेशनल फार्मर्स डे इन्हीं की बर्थ एनिवर्सरी के दिन मनाया जाता है। तो नेशनल फार्मर्स डे मनाया जाता है 23 दिसंबर को, ये आपको याद रखना है। डेज एंड डेट से क्वेश्चंस 100% एग्जाम में बनता है। अब है आपके लिए कल का क्वेश्चन जो मैंने आपको कल दिया था, इसका आंसर आपने करेक्टली बताया था। इसका आंसर बताने से पहले मैं आपको एक बार सभी क्वेश्चंस का रिवीजन करा देती हूँ। सबसे पहला क्वेश्चन था, who dedicated Bengal first oil and gas reserve Bengal basin? तो ये डेडिकेट किया है धर्मेंद्र प्रधान जी ने। गृह समिट टेरी के द्वारा किया गया था। इसके अलावा गृह समिट की थीम आपको याद रखनी है, रिजर्वनेटिंग रेजिलिएंट हैबिटेट्स, और इसे वेंकैया नायडू जी ने इनॉग्रेट किया था। एडीबी ने अनाउंस किया है 2100 करोड़ का लोन किस स्टेट के लिए? त्रिपुरा के लिए। यूएन वुमेन एंड केरला ने इंडिया का पहला जेंडर डाटा हब के लिए टाई अप किया है, तो इंडिया का पहला जेंडर डाटा हब बनेगा केरला में। Who has taken over as ASSOCHAM president? ASSOCHAM के नए प्रेसिडेंट कौन बने हैं? विनीत अग्रवाल। वाइस प्रेसिडेंट कौन है? सुमंत सिन्हा। और विनीत अग्रवाल जी ने किसको रिप्लेस किया है? निरंजन हीरानंदानी को।
अंडमान एंड निकोबार के डीजीपी कौन बने हैं? सत्येंद्र गर्ग। ये पहले सीनियर आईपीएस, पहले नहीं, ये सीनियर आईपीएस ऑफिसर थे, तो अब इन्होंने अंडमान निकोबार का डीजीपी चार्ज एज्यूम किया है। क्या नाम है? सत्येंद्र गर्ग। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, याद रखना। Who led the panel on Netaji 125th birth anniversary event? तो नेताजी की 125वीं बर्थ एनिवर्सरी इवेंट को किसने होस्ट किया है? तो ये क्या है? अमित शाह जी ने। Which bank launches online portal Infinitive India? Online portal Infinitive India किस BANK ने लॉन्च किया है? ये क्या है? आईसीआईसीआई BANK ने। Which bank sign MOU with defence forces? तो ये जो बड़ौदा मिलिट्री सैलरी पैकेज है ये किसने लॉन्च किया है? तो ये किया है बीओबी ने, यानी BANK ऑफ बड़ौदा ने। एनसीईआर ने फाइनेंशियल 21 के लिए इंडिया की जीडीपी को कितने पर फॉरकास्ट किया है? ये किया है 7.3% पर। Who honoured PM Modi? PM Modi ji को किसने ऑनर किया है? लीजन ऑफ मेरिट से, तो ये ऑनर किया है डोनाल्ड ट्रंप जी ने। ये टॉप यूएस ओनर है। इंडिया ने ऑब्जर्व किया है नेशनल फार्मर्स डे किस दिन? ये किया है दिसंबर 23 को। ये चौधरी चरण सिंह जी की याद में, यानी हमारे प्राइम मिनिस्टर पूर्व प्रधानमंत्री चौधरी चरण चरण सिंह जी की बर्थ एनिवर्सरी के दिन मनाया जाता है। सो ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आपको याद रखना है। नेशनल फार्मर्स डे मनाया जाता है 23 दिसंबर को। अब आपने पिछले जो कल का क्वेश्चन था उसमें आपने सभी ने सही आंसर किया, इसका आंसर है 4। क्वेश्चन था खेलो इंडिया यूथ गेम्स 2021 में कितने इंडिजिनस स्पोर्ट्स को ऐड किया गया है? तो ये स्पोर्ट्स मिनिस्ट्री के द्वारा ऐड किया गया है। कितने इंडिजिनस स्पोर्ट्स को इसमें ऐड किया गया है? 4 गेम्स को ऐड किया गया है। आप सभी ने इसका सही आंसर दिया। अब है आज के लिए क्वेश्चन, इसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में बताना है। क्वेश्चन क्या है? एडीबी अनाउंसेस 2100 crore loan to which state? ADB ने 2100 करोड़ का लोन किस स्टेट के लिए अनाउंस किया है? इसी क्वेश्चन, इसी वीडियो में मैंने इस क्वेश्चन को कराया है। अगर आपने वीडियो को ध्यान से देखा है तो आप इसका आंसर इजीली कर सकते हैं। सो कमेंट सेक्शन में आप सभी को इसका आंसर करना है। वीडियो अगर आपको सही लगा है, अच्छा लगा है तो प्लीज़ इसे आगे शेयर कीजिएगा। Thank you so much for watching. Happy learning.